जैसे के हमें बेतीत हैं, चौदवीवी फेबरेरी को हम भालेंटाइन डे के नाम से काने हैं ये पूरे विश्ववर इसको चौदवीबरेरी में मनाया जाता है और हमारे देश भारत में इसको प्रेम दिवस के नाम से कहा जाता है अब चलिए जानते हैं इसका इतिहास क्या आज से सत्रसो साल पहले यानि दुसरी या तिसरी सतावदी में एक क्लोडियस नामक राजा था रोम का, जो अत्यधिक क्रूर था वो यह सोचता था कि पूरे संसार पे में फते करके उसको एक अपने छत्रचाया में उसका एक छत्रपती राजा बन जाओ तो वहां रोम में ये उसने पाया कि जो इस्त्री पूरुष के साथ बैवाईक है जिसका पूरुष के साथ समंद है, जिस पूरुष का हिस्त्री के साथ समंद है वो कम बलसाली और जिसका समंद किसी भी हिस्त्रियों के साथ नहीं है वो ज्यादा बलसाली ये उसको प्रतीत हुआ जब ये बात उसको प्रतीत हुआ तो उसने एक नियम बनाया रोम में देश में कि यहां अब किसी भी पूरुष को इस्त्री के साथ प्रेम में समंद रखना वर्जियत है किसी भी वैवाहिक संबंद को आप यहां संपाधित करना असंभव है ये में मना करता हुआ जब कलॉडियस ने ये नियन्ने लिया तो वहां एक सेंट वहलेंटाइन सेंट यानि साथू होता है एक साथू वहलेंटाइन नामक साथूária रहता था तो उसको ये नेडने सुनकर अत्यधिक बुरा लगा। जब उसको ये नेडने सुनकर अत्यधिक बुरा लगा, तो उसने विचार किया कि अब मैं जोभी इस्त्रिया पुरुष, एक आपस में प्रेम में संबन्ध रखना चाहतें, उनको छुपके से अपने पास लाओंगा उनलोग का वैवाईक जीवन प्रारंब करवाओंगा, तो उसने एक दो ऐसे साधियां करवाई, तो करवाते करवाते ये बात रोम के राजा Cliffordius को पता चल गया, तो उसने सेंट बेलेंटाइन को जेल में बंद कर दिया जब जेल में उसने बंद कर दिया तो वहाँ एक जेलर की बेटी थी जो अंदी थी तो वो बेटी हमेशा उसको खाना देने के लिए जेल में हर रोज जाया कर दिया तो वहाँ सेंट बैलेंटाइन और वो लड़की के वीज़ एक प्रेम में सम्मंद वहाँ बन गया उसके अंदे होने के कारण उसको बहुत अत्यधीक परिशानी को सामना करना पड़ता था तो सेंट भैलेंटाइन ने क्या किया कि एक दिन बहुत प्रेम में विवोर होकर अपना हात से उस आख नेत्र में सहलाते हुए उसने जब सहला रहा था तो अचानक एक समतकर देखने को मिला कि उसकी आख ठीक हो गया वो फिर से देखने लग गए तो ये बात फिर से जब रोम के राजा क्रूर राजा क्लोडियस को पता चले तो उसने सेंट भैलेंटाइन को 14 फेवरेरी के दिन फासी के फंदर पे चड़ा दिया तो इस दुखदाइक घटना को लेकर ये माना जाता है कि 14 फेवरेरी को वैलेंटाइन डे के नाम से माना जाता है तो ये वैलेंटाइन डे हमारे भारतीय संस्कृति में भारत देश में प्रेम दिवस के नाम से जाना जाता है तो पहले हम ये जानते हैं कि प्रेम क्या होता है फिर उसके बाद प्रेम दिवस के विषय में जानते हैं देखिए प्रेम जानने के लिए हमें मोह को जानना अत्यधिक जरूरी है जिस प्रकार प्रकास का महत्व अंधेरे में रहकर ही पता चलता है उसी प्रकार प्रेम का महत्व मोह में रहकर मोह का पता लगा कर ही प्रेम का सही बास्तविक अर्थ जो है पता लगती है तो मोहों दो प्रकार के होते हैं एक बेक्ति मोहों यानि आकर्शन तो कोई बेक्ति किसी के प्रती आकर्शित अतवा मोहों में कब बनता है जब पहले उसके अंदर उसके प्रती कोई स्वार थो जब उसका कोई विशेष्टा है जब उसका धन, पल्द, सारीरिक संदर्यता, ये सब को देखकर अगर वो किसी के प्रति आकरशित हो रहा है, तो इसको कोरा मोह कहा जाएगा, जिसमें कोई सत्य नहीं, जो बिल्कुल असत्य है, तो इसको कहा जाएगा असत्य मोह। अब हम जानते हैं दूसरी प्रकार की मोह, जिसको कहते हैं अर्द सत्य मोह। इसको मैं अर्द सत्य मोह इसलिए कह रहा हूँ, क्यूंकि इसको पूराही ये मोह को पूराही जुटा नहीं कहा जा सकता, जुटा इसलिए नहीं कहा जा सकता क्यूंकि जैसे एक माँ जब बेटे को अथवा अपने बेटी को बच्चों को जन्म देती है तो उसके अंदर इदी उस बच्चों के प्रतीम हो नहीं है तो क्या वो बच्चा और बच्ची जिन्दा रहे पाईगी कदाचित नहीं रहे पाईगी और अगर बच्चा और बच्ची ही एक माँ जिन्दा नहीं रख पाई तो ये संसार में जो संसार कैसे चल पाएगा और दुसरा आपको मैं अर्दसत्य मोह की एक दिश्टानत देता हूँ कि जिस प्रकार हम अपने सरीर के प्रतिय को मोह रखें अगर सरीर के प्रतिय हमारा मोह नहीं तो कैसे तो क्यूं हम खाएगे क्यूं ये सरीर को पानी देंगे पानी पिलाएगे क्यूं इस सरीर को अनेकों सुक सुविदाओं में रखेंगे क्यों कुछ पाने का उम्मिद रखेंगे, इसलिए रखते हैं, क्योंकि हमें कहीं न कहीं सरीर से महजुडा हुआ और ये बहुत अत्यन्त जरूरी भी है, अगर ये ही नहीं हुआ, ये ही महगर नहीं रहा, तो क्या कोई भी जिंदा रहे पाएगा? अगर सरीर के प्रतिक, किसी का पूर्ण तया महँ छूट गया, तो क्या वो सरीर के अंदर रहे पाएगा? उसकी चेतना, उसकी आत्म सरीर के अंदर रहे पाएगी, कदाचित नहीं रहे पाएगी तो इसको ये अर्दसत्यमोह जो है इसको पूरा ही हम असत्य भी नहीं कह सकते हैं और सत्य भी नहीं कह सकते हैं इसलिए इसको अर्दसत्यमोह खा जाता है अब तीसरा होता है प्रेम प्रेम में क्या होता है प्रेम कुछ विरलाही चीज है यह जोगियों यानि जोगन की चीज है यह सुहाग्यनियों का चीज है यह कुछ उची कुछ इस संसार से परी उस ब्रह्म की चीज है ब्रह्म तक तो है प्रेम यह प्रेम में कदाचित कहीं भी स्वार्छ नहीं रह जाता है यहां प्रेम इसलिए नहीं कहा किया जाता है उससे कुछ प्राप्त हो जिससे हम प्रेम करने हैं असलिए किया जाता है कि उसको खुषी मिले, वो रिजजाए, वो खुष हो जाए और अपनी अस्तित्तों का भी चिंता नहीं रहता, सोचते हैं जो प्रगाड प्रेम में होते हैं, वो यह सोचते हैं कि भले ही मेरा अस्तित्तों ना रहे, भलेवी मेरा अस्तित्तों मीटाना पड़े पर उसको कुछ नहीं होना चाहिए ये असल में सच्चा प्रेम माना जाएगा ये ही परिवासा प्रेम का और प्रेम क्या है सास्तुरों में कहा गया है वेद में अकामो धीरो अम्रिथा रशे न स्वयम्वू रशे न त्रिप्तो न कृतस्चनोना अर्थात वो जो ब्रह्म है वो रशे न त्रिप्तो यानि रश से त्रिप्त है रश यानि प्रेम प्रेम में रशों से आनन्द से वो ब्रह्म त्रिप्त है और ये भी काया जाता है हमारे ब्रह्मवानी के भासा में कि इसक साइब सो नहीं अंतर जो अरस परस भीतर उस ब्रह्म और प्रेम में कोई भी अंतर नहीं ब्रह्म ही प्रेम है और प्रेम ही ब्रह्म है तो अगर किसी के अंदर जैसे हम एक द्रिष्टान ते ले लेला और मजनु में तो एक प्रकार से देखाद आये तो मजनु लेला के लिए अपने आपको कुर्वान कर सकती है और लेला मजनु के लिए कुर्वान अपने आपको इसको हम प्रेम नहीं कह सकते क्योंकि प्रेम असिमित होता है इसलिए इसको ब्रह्म का स्वरूप माना जाता है क्योंकि ब्रह्म भी असिमित होता है अनन्त होता है अनादी होता है तो ये प्रेम भी अनादी अनन्त और असिमित है ये प्रेम कवी न मिटने वाला होता है तो लेला और मजनू जो एक आपस में मोह अथवा प्रेम ही रखते हैं कि साबसे कहे दिया जाए कि प्रेम ही रखते हैं फिर भी वो प्रेम क्या हो जाएगी? सिमित हो जाएगी किस चीज में, किस रूप में सिमित हो जाएगी सारीरिक रूप में सिमित हो जाएगी जब लेला का सरीर भी नहीं रहेगा मजनू का सरीर भी नहीं रहेगा तो उनके बीच का जो अकर्षन है, प्रेम है वो भी वो सरीर के साथ साथ मिट जाएगी तो ये सिमित हुआ, ये मिट जाने वाला हुआ, तो प्रेम बस तु क्या चीज है, जिसको मिरा कर दिखाई, जिसको रस्खान कर दिखाई, जिसको सुर्दास कर दिखाई, एक मिरा का एक कहानी आता है, घटना आता है, कि उसको बीच दिया जाता है अन्तिम में, कि तुम रान कर कृष्ण के प्रेम में दर-दर गली-गलियां से विखारियों की तरह विखारियन की तरह नहीं दोड़ सकती है तो वो कहा जाता है कि अगर ये तुम नहीं मानती तो तुमें ये बिश पी के अपना देहत्याग करना होगा तो मेरा खुशी-खुशी उस 20 को अपनाती है, स्री कृष्ण जी को भोग लगाती है, चड़ाती है और उसको पी जाती है, तो ये होती है प्रेम ये प्रेम में जो है, अपनी अस्तित्तों की ख्याल ही नहीं रहता है, बस सामने वाला रहता है और उसमें ही अरस परस, यानि उसमें एक हो जाना है, अपना अस्तित्तों ही मिटा कर उसमें एक हो जाना ही प्रेम होता है और प्रेम कभी भी सरीर से अंतहकरंट से संभव नहीं क्योंकि सरीर और अंतहकरंट जो है मिटने वाला है जो यहाँ प्रकट होता है जो उत्पन होता है वो अवश्य मिटता है तो प्रेम बस तो एक अनाधी सत्ता से अनाधी सत्ता तक का ही जो सम्मंद है, जो आकर्षन है, कुछ भी कहिए, उसको हम प्रेम कह सकते हैं अनादी सत्ता कोन? आत्मा और दुसरा अनादी सत्ता कोन? परमात्मा, इस्वर, ब्रह्म तो ये आत्मा जो एक आकर्षन, एक प्रेम, एक मोहों में जब इस्वर से बद जाती है तो उसको प्रेम कहा दाता है, तो जिस प्रकार इस संसार में प्रेम के नाम पर, प्रेम दिवस के नाम पर अने कोँ भ्रांतियां फैली हुई है, कि प्रेम दिवस के नाम पर दो एक लड़का, एक लड़की एकापस में मिलते हैं, कुछ मिठी बात करते हैं, प्रेम बेक्त करते हैं और दो-चार दिन बाद फिर जगरने लग जाते हैं, फिर सम्मंद्र टूटता है और दुख का भागी उन दोनों को ही होना पड़ता है, तो इसको प्रेम नहीं कहा जाए, जिसमें स्वार्त चुपा ह उसको कदाचित प्रेम नहीं कहा जाए, तो इसलिए हमें क्या करना है, कि ये प्रेम दिवस का फाइदा लेकर, इस प्रेम दिवस का उपलक्ष में, हम या आज से संकल्प ले, कि हम प्रेम एक उस ब्रह्म से ही करेंगे, क्योंकि जो प्रेम है, वो ब्रह्म पे ही और ब्रह् वस्तु को करेंगे, तो वो मह कहलाई जाएगी, क्योंकि ये संसार की हर एक जो वस्तु है, वो मह तत्तो से बना हुआ, एक स्लोक आता है, सुक्ती आता है महाभारत में, जगत महत मकम प्राहू, अव्यक्त व्यक्त संग जपन, अर्थार, ये संसार में जो चीज भी बना हुआ है, वो महतत्तो से, मह से बना हुआ है, ये जगत का निर्मान ही मह से होता है, तो अगर इस जगत की किसी भी चीज से अगर हम प्रेम रखते हैं, मह रखते हैं, तो किसी काम का नहीं, एक दिन मिट जाने वाला है, जिसका अंतीम में जो रिजल्ट है, वो जेरो आने व जो अनादी अनंद है जो प्रेम ही प्रेम आनंद ही आनंद का श्रोत है उस ब्रह्म में अपना प्रेम लगा कर उसमें ही विलीन हो जागा तभी हमारा ये प्रेम दिवस जो है सार्तक हो पाएगा ना कि दो लड़का लड़की मिले कुछ सारी रिक संबंद बनाएं रिदेयों का संबंद बनाएं और कुछ समय बाद छूट तो आज यहीं बोलकर मैं इस दो सब्द को विराम देना चालता मुलिये शुटारता है झालता मुलिये शुटारता है